नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। तो जो बच्चे rbse से इस बार दे रहे हैं एग्ज़ाम क्लास ट्वेल्थ विषय चित्रकला, तो उन लोगों के लिए चैप्टर नंबर सिक्स है बंगाल शैली और सांस्कृतिक राष्ट्रवाद। इस पूरे चैप्टर को हमने पूरी डिटेल के साथ पढ़ लिया था। अब बारी है इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स की। इससे पहले हम लोग अपनी वीडियो को स्टार्ट करें और चैप्टर का सॉल्यूशन आप लोग देखें। अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं और आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चित्रकला विषय के solution, chapters, model test papers, CBSE sample papers और बाकी एग्ज़ाम रिलेटेड अपडेट्स के लिए। तो शुरू करते हैं अति लघुत्तरात्मक प्रश्न के साथ, जिसमें कि सबसे पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, मिट्टी जोतने वाले चित्र किस चित्रकार का है? तो इसका आंसर होगा नंदलाल बोस। मिट्टी जोतने वाला चित्र उन्होंने बनाया था कहाँ पर? कांग्रेस अधिवेशन में, हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन 1937 में, जहाँ उन्होंने लगभग 400 चित्र बनाए थे। सेकंड है, रात्रि में शहर किस चित्रकार की रचना है? तो ये गगनेंद्र नाथ टैगोर का चित्र है। गगनेंद्र नाथ टैगोर कौन थे? अवनींद्र नाथ टैगोर के बड़े भाई। क्वेश्चन नंबर तीन है, कंपनी अधिकारियों द्वारा कहाँ कहाँ कला विद्यालय खोले गए थे? तो कलकत्ता में था, मद्रास में था और मुंबई में था। क्वेश्चन नंबर फोर है, भारतीय आधुनिक कला शैली की शुरुआत किस स्थान से हुई? तो आधुनिक कला शैली किसको बोलते हैं? वही कला शैली जिसकी शुरुआत अवनींद्रनाथ टैगोर ने की थी ईवी वेल की प्रेरणा से, और उसी को हम पुनरुत्थानकालीन कला बोलते हैं, उसी को हम बंगाल स्कूल बोलते हैं, उसी को हम बंगाल शैली भी बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका, शांति निकेतन के प्रथम प्राचार्य का क्या नाम था? तो अवनींद्रनाथ टैगोर वहाँ के पहले प्रिंसिपल थे। ये हो गया इसका correct answer. Question number six है, government school of art and craft किस स्थान पर है? तो कलकत्ता स्कूल को ही, कलकत्ता विश्वविद्यालय को ही government school of art and craft के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, Indian society of oriental art की स्थापना किस चित्रकार ने की थी? देखिए कहीं पर मिलता है कि गगनेंद्र नाथ टैगोर ने नाइनटीन उन्नीस सौ सात ईस्वी में ओरिएंटल आर्ट की स्थापना की थी और कहीं पर हमें मिलता है कि अवनींद्र नाथ टैगोर ने स्थापना की थी। तो दोनों में से कोई भी आंसर अगर आप लिखते हैं तो गलत नहीं होगा। क्वेश्चन नंबर एट है, अवनींद्र नाथ टैगोर और ईवी हेवेल का भारतीय कला में क्या योगदान रहा? तो एक तो बंगाल स्कूल की स्थापना इन दोनों ने मिलके की और दूसरा भारतीय पुनर्जागरण काल की शुरुआत की, उसके प्रणेता, उसके पिता के रूप में अवनींद्रनाथ टैगोर को जाना जाता है और प्रेरणा के मुख्य स्रोत थे ईवी हेवेल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कंपनी शैली क्या है? तो 18वीं से 19वीं शताब्दी के मध्य भारत में जो नई कला शैली का विकास हुआ, जिसे प्रमुखतः ब्रिटिशों के लिए भारतीय कलाकारों द्वारा तैयार किया गया, उसको नाम दिया गया कंपनी शैली या company style. Question number ten है, ढोल बजाने वाले चित्र किस चित्रकार का है? तो ढोल बजाने वाले चित्र बनाया है नंदलाल बोस ने। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, अमृता शेरगिल के चित्रों के किन शैलियों, अमृता शेरगिल के चित्रों की पर किन शैलियों का प्रभाव देखा जा सकता है? तो अमृता शेरगिल बहुत ही ज़्यादा प्रभावित थी बसोली कला से। बसोली पहाड़ी शैली की एक कला है, एकदम प्रारंभिक, जैसे राजस्थानी शैली की प्रारंभिक कला शैली मेवाड़ शैली है, इसी तरह से पहाड़ी कला की जो शैली की शुरुआत हुई थी वो बसोली क्षेत्र से हुई थी और उस कला शैली से अमृता शेरगिल बहुत ज़्यादा प्रभावित रही हैं। मुगल कला से वो प्रभावित रही हैं और इसके अलावा बंगाल कला का प्रभाव भी उनकी कला पे देखा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर बारह है, हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन के चित्रों का निर्माण किस चित्रकार ने किया था? तो हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन 1937 में हुआ था, जहां पर उनको इनवाइट किया था महात्मा गांधी ने चित्र बनाने के लिए और यहाँ पर नंदलाल बोस ने 400 चित्र बनाए थे भारतीय ग्राम्य जीवन पर आधारित। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, रावण जटायु चित्र किस चित्रकार का है? तो राजा रवि वर्मा है, जिनको पौराणिक चित्रकार के तौर पे जाना जाता है, भारत का पहला तेल चित्रकार इनको बोला जाता है, भारत का रेम्ब्रा इनको बोला जाता है और इन्होंने रावण और जटायु चित्र बनाया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, महिला के साथ बालक किस चित्रकार का चित्र है? तो इस चित्र को माँ और बच्चा के नाम से भी जाना जाता है और ये चित्र यामिनी रॉय ने बनाया था टेम्परा कलर से। टेम्परा होता है वाटर कलर को पारदर्शी बनाने की विधा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, यात्रा का अंत किस चित्रकार की कृति है? तो यात्रा का अंत चित्र को जीवन संध्या नाम से भी जाना जाता है और इस चित्र के चित्रकार का नाम है अवनींद्रनाथ टैगोर। जब उनके चाचा रविंद्रनाथ टैगोर की मृत्यु हुई थी तब उस पर इन्होंने इस चित्र को बनाया था और उसके बाद इन्होंने कोई चित्र नहीं बनाया। यह अवनींद्रनाथ टैगोर द्वारा बनाया गया अंतिम चित्र है। कौन सा? यात्रा का अंत, जिसको हम जीवन संध्या भी बोलते हैं। अभी बात आ जाती है आपके लघुत्तरात्मक प्रश्न की। तो उसके अंदर सबसे पहला प्रश्न है नंदलाल बोस का संक्षिप्त परिचय दीजिए। तो नंदलाल बोस एक प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार थे। इन्हें आधुनिक भारतीय कला के आरंभिक कलाकारों में से एक माना जाता है। कौन से? आधुनिक भारतीय कला के। बंगाल स्कूल शुरू हुआ तो आधुनिक कला शुरू हुई ना, और आधुनिक भारतीय कला के प्रारंभिक चित्रकार जैसे अवनींद्रनाथ टैगोर थे, गगनेंद्रनाथ थे और भी बहुत कुछ थे, तो उसमें नंदलाल बोस भी एक थे। ये अवनींद्रनाथ टैगोर के प्रख्यात शिष्य थे। इन्होंने चित्रकारी की, जो चित्रकारी की उसको नाम दिया गया भारतीय शैली, मतलब नंदलाल बोस ने जो चित्र बनाए उनको भारतीय शैली के नाम से जाना गया। 1922 में शांति निकेतन स्थित कला भवन के प्रमुख भी ये चुने गए। किन की मृत्यु के बाद? अवनींद्रनाथ टैगोर की मृत्यु के बाद। और इनकी कला पर टैगोर परिवार का यानी कि अवनींद्रनाथ टैगोर का और अजंता के भित्ति चित्रों का बहुत अधिक प्रभाव था। उनके उत्कृष्ट कला में जो शामिल हैं वो ग्रामीण जीवन, महिलाओं के चित्र, पौराणिक कथाओं से संबंधित चित्र हैं। और भारत के कुछ कला समीक्षक कला समीक्षक किनको कहते हैं? जो किसी के भी चित्रों के बारे में, कला के बारे में, कार्य के बारे में कुछ टिप्पणियाँ देते हैं, अपने विचार प्रस्तुत करते हैं। तो बहुत से कला समीक्षक जो हैं भारत के सबसे महत्वपूर्ण आधुनिक चित्र मानते हैं नंदलाल बोस ने जिन चित्रों का निर्माण किया था उनको। और भारतीय संविधान की जो मूल प्रति है, संविधान हमारा जो संविधान है उस वो जो मूल संविधान है हमारा, यानी कि जो संविधान की मूल किताब है उसके जो डिज़ाइन है, जो उसका आ, मतलब ऐसे प्रस्तावना वाला पेज है, उसको बनाया था किसने? नंदलाल बोस ने। इसके अलावा नंदलाल बोस के जो दूसरे चित्र हैं वो हैं डांडी मार्च, संथाल कन्या, सती का गृह त्याग, ये इनके कुछ प्रसिद्ध चित्र हैं। इसके अलावा नंदलाल बोस ने अपने जीवन में तीन पुस्तकों को भी लिखा है और उनकी पुस्तकों के नाम है रूपावली, शिल्पकला और शिल्प चर्चा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है यामिनी रंजन राय के जीवन और कृतित्व पर प्रकाश डालिए। तो यामिनी राय का जन्म हुआ था 11 अप्रैल अठारह सौ सत्तासी को पश्चिम बंगाल के बांकुड़ा जिले में बेलियातोड़ नामक स्थान पर। एक जमींदार परिवार में इनका जन्म हुआ था। गांव में व्यतीत किए गए राय के आरंभिक वर्षों का उनके जीवन पर बहुत असर पड़ा। यामिनी राय द्वारा 1940 में एक ग्वास पेंटिंग बनाई गई जो कि पेपर पर बनाई गई थी। इस चित्रकारी में माँ और बच्चे को ब्रश के द्वारा सरलीकरण और मोटी रेखाओं द्वारा प्रस्तुत किया गया। ये माँ और बच्चा पेंटिंग ही है, ठीक है, क्योंकि इसमें आपसे जो क्वेश्चन में पूछा गया है कि कृति पर भी प्रकाश डालो, तो ये उनकी कृति के ऊपर यहाँ पर बताया जा रहा है। इस चित्र में जो रंगीन पृष्ठभूमि है उसमें हल्का पीला और ईंट जैसे लाल, जिसको हम गेरू भी बोलते हैं, उसका प्रयोग हुआ है, जो बांकुड़ा में उनके गृह गांव की टेराकोटा नक्काशी का उदाहरण है। चित्र की द्विआयामी प्रकृति पटचित्र कला से ली गई है। अब द्विआयामी और त्रिआयामी क्या होता है?
तो जिसके अंदर दो आयाम होते हैं यानी लंबाई चौड़ाई, उसको द्विआयामी, और जिसके अंदर तीन साइड्स होती हैं, लंबाई चौड़ाई और मोटाई या ऊंचाई जिसको बोल देते हैं, वो त्रिआयामी होती है। तो मूर्ति जो होती है हमारी त्रिआयामी होती है, लेकिन जो चित्र होता है हमारा वो द्विआयामी होता है, मतलब उसके अंदर सिर्फ लंबाई और चौड़ाई होती है, हम चित्र को पकड़ नहीं सकते। अब आप में से कुछ लोग बोलेंगे नहीं जी हम तो चित्र को पकड़ सकते हैं, तो आप चित्र को नहीं पकड़ सकते हो, आप उस धरातल को पकड़ते हो जिस धरातल पर चित्र बनाया जाता है। जैसे कि अगर कागज़ पर बनाया है तो आप कागज़ को पकड़ोगे, अगर कैनवास पे बनाया है कैनवास को पकड़ोगे, कागज़ और कपड़े पे बनाया है कपड़े को पकड़ोगे, तो मतलब आप त्रिआयामी वस्तु को पकड़ पाओगे। जो द्विआयामी वस्तु होती है आप उसको नहीं पकड़ सकते हो। इसके अलावा जो यामिनी राय थे तो उनके चित्रों में सादगी थी, शुद्धता थी, ठीक है। drawing को आउटलाइन करने के लिए क्या करते थे वो, लैंप पे जो कालस जम जाती है उस कालस का प्रयोग किया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, अवनींद्रनाथ और ईवी हेवेल द्वारा भारतीय कला के पुनः स्थान की व्याख्या कीजिए। तो जो पुनः स्थान दिया गया भारतीय कला को अवनींद्रनाथ टैगोर ईवी हेवेल ने बंगाल शैली के माध्यम से जो दिया उसके बारे में बताना है। तो ईवी हेवेल एक प्रभावशाली अंग्रेज प्रशासक, कला इतिहासकार और लेखक थे। उन्होंने भारतीय कला व स्थापत्य के ऊपर बहुत सारी किताबें लिखी हैं। अठारह सौ चौरासी में वो मद्रास कला विद्यालय के प्राचार्य बने। उन्होंने सारी दुनिया का ध्यान भारतीय कला की ओर आकर्षित किया और फिर मद्रास स्कूल से अठारह सौ छियानवे में आ गए कलकत्ता स्कूल में, जिसको हम आर्ट एंड क्राफ्ट महाविद्यालय भी बोलते हैं। यहाँ पर आकर वो प्रिंसिपल बने और यहीं पर उनका जो संपर्क है वो अवनींद्रनाथ से हुआ था। ये थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, अवनींद्रनाथ ही है यहाँ पर। यहाँ पर उनका संबंध हुआ अवनींद्रनाथ टैगोर से और दोनों ने एक नई विचारधारा को जन्म दिया। और नई विचारधारा कौन सी थी? बंगाल शैली, बंगाल स्कूल। हेवेल के विचारों से प्रेरित होकर अवनींद्रनाथ ने मुगल व अन्य भारतीय शैलियों का अनुसरण करना प्रारंभ किया। उनके साथ कलकत्ता स्कूल ऑफ आर्ट में कला शिक्षा को पुनर्जीवित व नए सिरे से विकसित करने का काम किया। इस काम में उनके जो भाई थे गगनेंद्रनाथ टैगोर, इन्होंने भी उनका साथ दिया। अब बात आ जाती है बंगाल शैली के संस्थापक कला के क्षेत्र में पुनर्जागरण काल के प्रणेता। तो उन्होंने भारतीय कला में स्वदेशी मूल्यों को मिलने पर जोर दिया। उन्होंने मुगल, राजपूत, अजंता जैसी स्वदेशी शैलियों का अध्ययन किया। उल्लेखित है कि यूरोपियन शैली में भी उन्हें महारत हासिल थी। अतः अवनी बाबू की कला पर यूरोपियन प्रभाव, मुगल, ईरानी, चीनी, जापानी, राजपूत और अजंता, देखो कितने सारे प्रभाव उनकी कला शैली पर हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने चीनी कला भी सीखी, जापानी वॉश पेंटिंग सीखी, राजपूत कला से प्रभावित थे, अजंता से प्रभावित थे, मुगल कला से प्रभावित थे और मुगल कला ईरानी कला से प्रभावित थी और खुद उनको यूरोपीय कला भी आती थी। तो इन सारी शैलियों को मिला करके उन्होंने नई शैली को जन्म दिया, जिसको हम ठाकुर शैली, बंगाल शैली, पुनर्जागरण काल या फिर पुनरुत्थान काल या इसके अलावा बंगाल स्कूल के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, कंपनी शैली और राजा रवि वर्मा का विस्तृत विवरण दीजिए। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कंपनी शैली की। अठारहवीं और उन्नीसवीं शताब्दी का भारत एक नई पीढ़ी के चित्रों का साक्षी रहा है, जो कि कंपनी स्कूल के नाम से मशहूर हो गई। इसको पटना स्कूल भी बोला जाता है। क्यों? क्योंकि एक जगह थी पटना जहाँ पर ये चित्र बहुत अधिक मात्रा में बनाए जाते थे, इस वजह से कंपनी शैली को पटना शैली भी नाम दिया गया है कहीं कहीं पर, है ना। और कंपनी शैली का ये नाम इसलिए पड़ा क्योंकि बिस्ट ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के संरक्षण के तहत प्राथमिक रूप से इसका उद्भव हुआ था। कंपनी के अधिकारी ऐसे चित्रों में दिलचस्पी रखते थे जो भारतीय जीवन के विविध पहलुओं को दिखाते थे। उस दौर के भारतीय चित्रकार पारंपरिक संरक्षण में हास्य के साथ जीव जंतुओं और वनस्पति प्राकृतिक छटा, ऐतिहासिक इमारतों, दरबार के दृश्यों, स्वदेशी शासकों के चित्र, व्यापारियों एवं व्यवसायियों, त्योहारों, समारोह, नृत्य, संगीत के साथ साथ पोर्ट्रेट चित्रों की बढ़ती मांग को पूरा करते थे। कंपनी स्कूल के चित्रकारों ने अकादमिक वास्तविकता के लिए ब्रिटिश पसंद की पूर्ति के लिए अपनी तकनीकों को संशोधित किया, जिसके लिए दृश्य वास्तविकता, परिदृश्य, वॉल्यूम एवं शेडिंग जैसी कला के पश्चिमी अकादमिक सिद्धांतों के समावेश की जरूरत थी। उस समय के कलाकारों ने अपना माध्यम भी बदल लिया और जल रंग के बजाय ग्वास से पेंटिंग करना आरंभ कर दिया तथा यूरोपीय कागज तथा पेंसिल पर सेपिया वॉश भी इस्तेमाल करने लगे वो लोग। यह नई शैली शीघ्र ही कहाँ कहाँ पर फैल गई? कलकत्ता में, मुर्शिदाबाद में, पटना में, बनारस में, लखनऊ में, आगरा में, दिल्ली, पंजाब, पश्चिम भारत और ऐसे बहुत सी जगहों पर ये कला आगे आगे फैल गई। सेकंड आपको बताना है राजा रवि वर्मा के बारे में। तो राजा रवि वर्मा ऐसे चित्रकार हैं जिन्होंने अपनी कला की बदौलत काफ़ी नाम कमाया, जिससे ना केवल राज दरबार बल्कि सामान्य जन में भी उनका काफ़ी नाम हुआ। बीसवीं शताब्दी में राजा रवि वर्मा ही एक ऐसे एकमात्र भारतीय चित्रकार थे जिनको ऑयल पेंटिंग आती थी। उन ऑयल पेंटिंग से उन्होंने भारतीय देवी देवताओं को उभारा, जो कि एकदम सजीव से लगने लगे। भारतीय हिंदू अपने घरों में देवताओं की तरह उनके बनाए गए चित्रों को पूजने लगे। इससे पहले केवल मूर्तियाँ ही प्रचलन में थीं, जिनके लिए मंदिर जाना पड़ता था, लेकिन राजा रवि वर्मा के चित्रों की बदौलत ईश्वर घर घर पहुँच गए थे। राजा रवि वर्मा एक प्रसिद्ध भारतीय चित्रकार थे, जिन्हें भारतीय कला के इतिहास में महानतम चित्रकारों में गिना जाता है। उन्होंने भारतीय साहित्य, संस्कृति और पौराणिक कथा जैसे रामायण, महाभारत और उनके पात्रों का जीवंत चित्रण किया।
उनके कृतियों में सबसे बड़ी विशेषता है हिंदू महाकाव्य और धर्म ग्रंथ पर बनाए गए चित्र, जिनको हम पौराणिक चित्रों के नाम से भी जानते हैं। उनकी कला भारतीय परंपरा और यूरोपीय तकनीक के समेकन का बेहतरीन उदाहरण है। वडोदरा के लक्ष्मी निवास पैलेस स्थित संग्रहालय में इस महान चित्रकार के चित्रों का बहुत बड़ा संग्रह आज की डेट में देखा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर पाँच जो आपसे पूछा गया है वो है भारतीय पुनरुत्थान कालीन कला की व्याख्या कीजिए, यानी बंगाल स्कूल के बारे में आपको बताना है। तो बंगाल स्कूल ऑफ आर्ट आमतौर पर बंगाल स्कूल के नाम से जाना जाता है। ये एक कला आंदोलन है, एक भारतीय चित्रकला शैली है जिसका जन्म बंगाल में हुआ था। मुख्य रूप से कोलकाता और शांति निकेतन विश्वविद्यालय में हुआ था। बीसवीं शताब्दी में इसका आरंभ हुआ था और यह उस समय आई थी जब ब्रिटिश जो था राज पूरे भारत में विकसित हो चुका था। शुरुआती दिनों में पेंटिंग की भारतीय शैली के रूप में भी इसको जाना जाता था। यह भारतीय राष्ट्रवाद स्वदेशी से जुड़ा हुआ था और इसके प्रणेता थे अवनींद्रनाथ टैगोर, जिनका जन्म हुआ था अठारह सौ इकसठ कलकत्ता के जोड़ासांको में और इनकी मृत्यु हुई थी 1951 में। ब्रिटानी कला प्रशासक जिसे ईवी हिवेल प्रिंसिपल से उनको बढ़ावा मिला था। भारतीय पुनर्जागरण काल के दौरान अवनींद्रनाथ टैगोर ने अपने चाचा रविंद्रनाथ टैगोर के शांति निकेतन विश्वविद्यालय में भारतीय कला भवन की स्थापना की थी और वहाँ पर भारतीय कलाकारों को पूर्व निर्मित भारतीय कला अजंता, एलोरा, राजस्थानी, मुगल कला से प्रेरित करके नए कला आंदोलन को जन्म दिया, जिसे बंगाल स्कूल के नाम से जाना गया। बीसवीं शताब्दी के आरंभ में ये कला अपने चरम पर थी। अवनींद्रनाथ टैगोर के बाद नंदलाल बोस ने इस कला आंदोलन को आगे बढ़ाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित चित्रों की संक्षिप्त जानकारी दीजिए, जिसमें कि पहला चित्र है राधिका। राधिका चित्र जो बनाया था किसने बनाया था? अब्दुल रहमान चुगताई ने। ये एक वॉश पेंटिंग है। इस पेंटिंग में बेहद नाजुक भारतीय महिला को उसको कमरे से बाहर आते हुए दिखाया गया है। चित्र में महिला का सिर नीचे है, आँखें तेज बाहों के साथ सुशोभित हैं, उसके बाल काले भूरे रंग के हैं जो नीचे कमर तक पहुँचते हैं। उसका बायां पैर आगे की दिशा में है। उन्होंने अपने दोनों हाथों में कमल के फूल लिए हुए हैं। उनका बायां हाथ उनके चेहरे के पास है और उनका दाहिना हाथ कमल को पकड़े हुए नीचे लटक रहा है। कलाकार ने दाहिने हाथ में कमल पर मधुमक्खी भी दिखाई है। उनके दोनों हाथों में लाल चूड़ियां हैं। उसने गहरे नीले रंग के प्रिंट के साथ एक हल्के बैंगनी रंग का लहंगा, लाल ब्लाउज और भूरे रंग की सीमा के साथ एक पीले रंग की ओढ़नी को पहना हुआ है। चित्र में पीछे की तरफ से एक दीपक दिखाया गया है। पूरे चित्र में नारंगी और पीले रंग का अधिक प्रयोग किया गया है। अब मैं दिखाती हूँ आपको वो चित्र।
तो बेटा आप लोगों को आपकी स्क्रीन पर एक चित्र दिख रहा है, है ना, जिन्होंने लाल ब्लाउज, नीला घाघरा और पीले रंग की ओढ़नी पहनी हुई है। सर नीचे की तरफ झुका हुआ है, लंबे बाल हैं जो बंधे हुए हैं, पीछे लैंप है, एक नाजुक सी महिला आकृति। यही है राधिका चित्र जिसको बनाया है अब्दुल रहमान चुगताई ने। ये चित्र आपके बुक में भी दिया गया है, आप वहाँ पर भी इसको देख सकते हैं। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों से पूछा गया है रात में शहर चित्र का विवेचन कीजिए। तो ये जो चित्र है रात में शहर बनाया है गगनेंद्रनाथ टैगोर ने 1869 से 1938 में। और ये जो है इनका जीवन समय है गगनेंद्रनाथ टैगोर का, और चित्र बनाया है उन्होंने 1922 में। इसका जो माध्यम है वो जल रंग है। भारत के पहले ऐसे चित्रकार थे जिन्होंने अपना विचार अपने चित्र बनाने के लिए क्यूबिज्म शैली का प्रयोग किया। क्यूबिज्म शैली को घनवाद शैली भी बोला जाता है और ये यूरोपियन एक कला शैली थी जिससे कि गगनेंद्रनाथ टैगोर प्रभावित थे। इन्होंने अपने चित्रों को रहस्यमयी और काल्पनिक नगर जैसे कि द्वारका, भगवान कृष्ण का पौराणिक निवास या स्वर्णपुरी द गोल्डन सिटी की कल्पना दी है। इन्होंने हीरे की आकार के विमानों और प्रिज्म जैसे रंगों को चित्रित किया है। मतलब अगर आप इनके चित्रों को देखेंगे तो आपको उसमें ज्यामितीय आकृतियाँ बहुत ज़्यादा दिखेंगी, रहस्यमय वातावरण दिखेंगे, ठीक है, और ब्लैक वाइट कलर का कॉम्बिनेशन दिखेगा, तो और क्यूब, क्यूब दिखेंगे। क्यूबिज्म घनवाद शैली से प्रभावित थे इस कारण से। तो इनके चित्रों को देख करके ही पहचाना जा सकता है। पेंटिंग में जिगजैग पर्वत श्रृंखला, विमान बनाए हैं, कृत्रिम रोशनी निकलती हुई दिखाई गई है। चित्रकार ने स्टेज प्रॉप्स, पार्टीशन स्क्रीन, कृत्रिम लाइटिंग का प्रयोग किया है। चित्रों में कहीं कहीं अंतहीन गलियारे, खंभे, हॉल, अधखुले दरवाजे, रोशनी वाली खिड़कियां, मेहराब आदि जादू की दुनिया के समान बनाए गए हैं। तो अभी मैं इनका चित्र भी आपको दिखा देती हूँ, रात्रि में शहर। तो बेटा आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है गगनेंद्रनाथ टैगोर का चित्र रात्रि में शहर या रात में शहर। देखिए कितने सारे इसमें ज्यामितीय आकार आपको दिख रहे हैं, ठीक है, रोशनी दिख रही है, अंधकार दिख रहा है, प्रिज्म दिख रहा है। देखो ये देखिए प्रिज्म की आकृति आपको यहाँ पर दिख रही होगी।
इसके अलावा बहुत सारे आकार आप लोग इस चित्र में यहाँ पर ढूंढ लेंगे, ठीक है। तो ये है चित्र रात में शहर या रात्रि में शहर गगनेंद्रनाथ टैगोर का, जिसके बारे में हमने पढ़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आप लोगों का, यात्रा का अंत चित्र को बताना है। तो यात्रा का अंत चित्र वही है जिसको जीवन संध्या नाम से जाना जाता है। इसमें नंद सॉरी अवनींद्रनाथ टैगोर ने एक थके हारे ऊँट को चित्रित किया है। ये उनके जीवन का लास्ट चित्र है और ये उन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर की जब मृत्यु हो गई थी, जो कि उनके चाचा होते थे, तब बनाया था। उन्नीस सौ तेरह में इस चित्र को अवनींद्रनाथ टैगोर ने बनाया था और अवनींद्रनाथ टैगोर का जो जीवन समय है वो अठारह सौ इकहत्तर से लेके उन्नीस सौ इक्यावन तक है, तुम्हें ये पता है। और ये यात्रा का अंत जो चित्र है वो जल रंग वॉश पेंटिंग से कागज़ पर बनाया गया है। अवनींद्रनाथ को आधुनिक कला का पिता कहा जाता है। इन्होंने विशेष शैली और तकनीकों में भारतीय और प्राचीन कला को पुनर्जीवित किया था। अपने वॉश चित्रण तकनीक का भी आविष्कार इन्होंने किया था। धोने की इस तकनीक में रंग धुंधले और सुहाने दिखाई पड़ते हैं, जिससे कि एक रहस्यमयी वातावरण का निर्माण होता है। चित्र में एक थके हुए ऊँट को लाल पृष्ठभूमि में दिखाया गया है, जो दिन के अंत के साथ ही ऊँट की यात्रा को भी खत्म करते हुए दिखाई दे रही है। ऊँट की शारीरिक विशेषताओं को रंगों और रेखाओं के द्वारा प्रस्तुत किया गया है। चित्र का विषय व चित्रण संवेदनशील है। तो ये चित्र था किनका? अवनींद्रनाथ टैगोर का यात्रा का अंत। एक बार हम इस चित्र को भी देख लेते हैं। ये देखिए बेटा, आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रही है एक ऊँट की पेंटिंग, ठीक है, जो कि थका हुआ है और शायद अपने जीवन के अंतिम क्षणों में है। शाम का दृश्य है, जिस तरह से शाम हो रही है, दिन खत्म हो रहा है, इसी तरह से ऊँट का जीवन भी यहाँ पर ख़त्म होता नजर आ रहा है, ठीक है। कमर पर जिम्मेदारियों का बोझ है और उस बोझ को सहते हुए उसके जो आगे के दो पैर हैं वो लगभग लड़खड़ा गए हैं और नीचे पत्थरों पर गिर पड़ा है वो ऊँट, है ना। तो ये चित्र है। लाल रंग की अधिकता है क्योंकि शाम का दृश्य है, सूरज ढल रहा है, नीचे ब्राउन कलर के पत्थर हैं, ठीक। तो ये चित्र है यात्रा का अंत, जिसको बनाया था अवनींद्रनाथ टैगोर ने। इसी के साथ ही बेटा आपके ये वाला जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर सिक्स, उसका सॉल्यूशन हो गया है। सभी क्वेश्चंस जो इम्पोर्टेंट थे, जो आपके बुक में दिए गए थे, उनको इस वीडियो में यहाँ पर सॉल्व किया गया है। आशा करती हूँ आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा और आपके लिए काफ़ी यूज़फुल ये वीडियो रहा होगा। तो आप लोग मेरी वीडियो को लाइक तो करेंगे ही और इसके साथ ही साथ शेयर करेंगे अपने क्लास ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ। और चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो अपने बाकी चैप्टर्स के सॉल्यूशंस और चैप्टर्स के डिस्क्रिप्शन के लिए चैनल को सब्सक्राइब तो बिल्कुल करना नहीं भूलेंगे आप लोग। तो thanks for watching guys.